असलाम अलेकुम आज जो मेरी स्पेशल वीडियो है वो वाटर बाड़ी के मुतलक है कि वाटर बाड़ी खराब हो जाए या वाटर पाम की शाफर तोड़ जाए तो क्या करना चाहिए दूसरा इस गाड़ी के अंदर इंजन आइल कितना होता है और कितने हास पावर की है पहले नमबर पर बता दूँ ये गाड़ी मेरे पास जो खड़ी है ये बी एच वन ट्वंटी एफ है बी एच वन ट्वंटी एफ डाइवो बस है और ये जो मेरे साथ खड़ी है ये डाइवो बी एच वन वन सिक्स है इनका मकसद क्या है इसकी बारा मीटर लंबाई है और बी और वाटर बाडी के बारे में मुरूमा देता हूँ हैं अब ये मैं डेवो बी एच वन टॉन्टी एफ के बैक सैट पर खड़ा हूँ इसका इंजन डोर हमने किस तरह खोलना है और इससे पहले आपको एक चीज़ बता दो हर काड़ी की बैक सैट के दूनों साइडों पर लाक हैं ये लाक इसलिए लगाए गया है कि 24 के साथ लाक कर लें आपके इंजन के साथ कोई छेड़ खानी ना करें आपकी गयरमजूदगी में अब ये इंजन डोर किस तरह खोलना है दोनों हाथों को बराबर हाथ लगाना है एक बाइं टांग आगे रखनी है और अकठ्छे ज जिस भाई को नहीं मलूँ ये बता रहा हूं उसके बाग सबसे पहले आपने फैन बैल्ट चेक करने क्या मेरे फैन बैल्ट बिल्कुल सारे ठीक हैं ये यकीन हो गया गाड़ी टेंपरेचर ले रही है सबसे पहले आपने ये काम करना है जी के वाटर बाड़ी को हाथ लगा जा रहा तो आपकी वाटर बाड़ी जो है वो बिल्कुल ठीक है अगर आपकी वाटर बाड़ी सही काम कर रही होगी तो ये उपर वाला पाइप देखें ये गरम होगा और ये नीचे वाला पाइप देखें ये बिल्कुल ठंडा होगा ये पाइप बिल्कुल ठंडा होगा और यह pipe गरम होगा, बिल्कुल गरम हाथ नहीं लगाया जाएगा, और यह water body गरम होगी, अगर जब water body काम नहीं करेगी तो यह ठंडी होगी, उसके बाद air check करने का है, इसके engine के बारे में, अब मैं आपको बता दूँ, इसका engine जो है, वो 340 हास पावर है, इसके अंदर जो है engine के अंदर जो आयल है, वो 24 लिटर डलता है, विद फिल्टर, और अगर फिल्टर हों के साथ, फिल्टर हम नहीं चेंज करते हैं, खाली air डालते हैं, तो वो 20 लिटर, कुछ भाई 22 लिटर भी air डालते हैं, अब air चेक करने का तरीका यह है, सबसे पहले आपने यह सुच कर देने हैं, उसके बाद गाड़ी को चेक करना है, क्योंकि खुदा ना खासता कोई आगे से स्खलफ लगा दे तो आपका हाथ यहां पे हो यहां पे हो, तो आपका हाथ भी डेमज हो सकता है, और आपकी डेथ भी हो सकती है, लहाज़ यह आफ होने चाहिए, और उसके दालने है, और यह आगे से पकड़ लेना है, ठीक है जी, यह अब मैंने साफ कर दी है, अगर यहां तक दूसरे पॉइंट तक आईल होगा तो पूरा होगा, इस पॉइंट तक आईल होगा तो आपका तकरीब़न दो से धाई या तीन लिटर आईल कम होगा, इस सुराख तक जो पॉइंट मैं बता रहा हूँ, यहां तक आईल पूरा हो जाता है, अब हमने इस गेज को इसके अंदर जब डालना है तो इस तरह साफ बिलकुल, कपड़ा भी आपका साफ होना चाहिए, यह बेल्ट के साथ जैसे लगी है, यह मत्ती लगी है, मैंने दुबारा साफ की ह इसको बिलकुल स्पूर तरीके से इस तरह आपने गेज को प्रापर लेके जाना है, कुछ भाई इस तरह जोर जबर्दस्ती लगाते हैं तो यह गेज खराब हो जाती है, लहाज़ा इस तीज़ का ख्याल करना है कि कपड़ा भी बिलकुल सही यूज़ करना है, साफ हो, और इन्शाला अल्ला ने चाया बाद जिन्दगी रही, तो नेक्स्ट वीडियो में इसके बार में मैं मजीद मुलूमाद दोंगा, सुक्रिया